रामपुर में आम आदमी पार्टी को बड़ा झटका लगा है। कुछ कार्यकर्ता आम आदमी पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए। नवाब कासिम अली खां उर्फ नावेद मियाँ ने कांग्रेस ज्वाइन कराई है। सर, बड़ी तादाद में आम आदमी पार्टी छोड़कर कांग्रेस में लगातार लोग ज्वाइन हो रहे हैं, तो क्या कहेंगे इस पर?
ये तो बहुत अच्छी बात है। आई I mean mean, बूंद बूंद से समुंदर बनता है और कोई भी जंग अकेले लड़ी नहीं जाती। जब तक आपकी सेना मजबूत नहीं होगी तब तक आप आपको फ़तेह नहीं मिल सकती जंग में। तो मुझे इस चीज़ का फ़ख्र है और इस चीज़ का गर्व है कि हमारे साथ ऐसे ऐसे लोग आ रहे हैं जो अपने आप में जनता के बीच उनकी छवि अच्छी है और मेहनती लोग हैं और उससे जो हमारा एक मुद्दा है उस चीज़ को वो और ताकत देंगे और मजबूती देंगे।
जिस तरह से चर्चा चल रही है कि आप भी चुनाव में दिखेंगे, चेहरा आपका भी चेहरा होगा, तो क्या कहेंगे?
हाँ, मैं लाज, लाजमी बात है कि अगर मैं यहाँ हूँ और हम लोगों के साथ जुड़ रहे हैं तो ये तो आ, मैंने फ़ैसला किया है कि मैं यहाँ से इस विधानसभा में चुनाव लड़ूंगा।
क्या मुद्दे हैं आपके, क्या मुद्दे रहेंगे?
मेन मुद्दे हमारे तीन हैं। एक तो जो बिजली की परेशानी लोगों को हो रही है, दस दस गुना ज़्यादा बिल आते हैं, जो अंडरग्राउंड वायरिंग लगी हुई है, इतने बड़े बड़े मीटर लगे हैं, उस चीज़ उसका समाधान सबसे पहले होगा। दूसरा जो सीवर लाइन पड़ी थी जिस जिसका डालने का मकसद सिर्फ कमीशन लेने का था। अगर आप कहीं भी जाएंगे शहर में जहाँ सीवर लाइन पड़ी, सब सड़कें बिल्कुल ढह गई हैं। वो सिर्फ कागज़ों के कागज़ों में खाना पूर्ति हुई थी, वो सिर्फ वो था, वो हम वो हटेगी और प्रॉपर सीवेज के वहाँ उस पर जो पाइप्स हैं वो लगेंगे, तो उसका समाधान होगा। वो मुझे समझना पड़ेगा कि उसमें किस तरीके से वो हो सकता है, सब वो होगा। और तीसरा होगा जो लकड़ी वाले हैं, चाहे वो आरा मशीन वाले हैं, पिलिंग मशीन वाले हैं, सब की मशीनें चलेंगी, सबकी। और उससे जुड़े जितने लोग हैं, जो ट्रांसपोर्ट के लोग हैं, जो काश्तकार हैं, जो वो लकड़ी का सप्लाई करते हैं, उन सबको पूरी तरह से हमारा सहयोग मिलेगा और पूरी सहायता और किसी भी वक्त उनकी मदद की जाएगी।
सपा का गढ़ हमेशा माना गया रामपुर, सांसद आजम खान भी जेल में है, तो उनको कहीं ना कहीं बेनिफिट नहीं मिलेगा उनको जेल जाने से?
बेनिफिट वो कोई पब्लिक के लिए तो नहीं गए ना, पब्लिक पे जुल्म करके गए, पब्लिक की हमदर्दी में नहीं गए। हमदर्दी में जाना और जुल्म करके जाना, जालिम होना और हमदर्द होने में बहुत फ़र्क है।
उन्होंने हमेशा कहा कि मैंने विकास कराया रामपुर में।
चोर कभी अपने आप को चोर कहेगा? कभी वो डकैती डालता है, वो कहता है मैंने डकैती करी है।
ज़्यादातर लोगों का कहना है जो उन पर कार्रवाइयाँ सरकार ने की, सरकार ने भेदभाव के ज़रिए उनको जेल भेजा है।
झूठ, सरकार का इसका इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। कंप्लेनेंट जितने मुकदमे उनके ऊपर हुए हैं उसमें सारे कंप्लेनेंट मुसलमान हैं, एक कम एक कंप्लेनेंट मुसलमान, मैं भी हूँ उसमें, सबसे पहला तो मैं ही हूँ।
हमने उसमें मुकदमा चला, बहस हुई, वकीलों ने बहस करी, जज ने फैसला सुना दिया, जेल चला गया। इसमें सरकार का क्या लेना देना?
शहर विधायक के काम से कितना संतुष्ट हैं आप?
बिल्कुल नहीं, काम ही नहीं है, संतुष्ट किस चीज़ से होऊँगा मैं? काम कहाँ है? ये तो अब ये तो अब चुनाव आ गया फरवरी में, तो बावन प्रस्ताव यहाँ के विधायक ने दे दिया। अब तक सांप सूंघा हुआ था, उन्हें पता ही नहीं था कि वो विधायक भी हैं या नहीं है। उन्होंने एक वक्त भी कभी भी अपना अपनी ज़बान नहीं खोली है पब्लिक के इंटरेस्ट में। एक दफ़ा सिर्फ हाय अपनी मेरी यूनिवर्सिटी को रोई, क्योंकि उस वो उनकी कमाई का ज़रिया है, उससे पैसे मिलते हैं। उसके अलावा पब्लिक के किस मुद्दे के ऊपर उन्होंने आवाज़ उठाई है, आप बताइए। घर से एक दफ़ा निकली हैं, डीएम से कभी मिली हैं, कमिश्नर के पास कभी गई, आईजी से कभी मिली, मुख्यमंत्री से यहाँ के लोगों की परेशानी कभी सामने रखी। मैं कहता हूँ काम नहीं होता, लेकिन कोशिश तो की जाती, लोगों को एहसास तो होता कि भाई हमारे साथ हमारे जनप्रतिनिधि, हमारे नुमाइंदे खड़े हैं। कोई नहीं है तो लावारिस है पूरा रामपुर।
तो जिस तरह से आरोप लगते हैं कि कांग्रेस में हमेशा गुटबाजी रहती है, तो क्या कहेंगे इस पर आप?
गुटबाजी तो परिवार में भी होती है, दो भाइयों में भी होती है, ये तो नेचुरल चीज़ है। कौन सी पार्टी है जिसमें नहीं होती है, आप बताइए।
अच्छा, आप ही के लोग आरोप लगाते हैं, लोग भी ज़्यादातर कहते हैं कि आप बाहर ज़्यादा रहते हैं, रामपुर शहर में कम समय दे पाते हैं, जनता को कम समय दे पाते हैं।
देखिए, जो जनता की ज़रूरत है उसे पूरा करना चाहिए। अगर मैं 24 घंटे राजनीति करूंगा तो मैं अपना घर कैसे चलाऊंगा, आप बताएं। तो फिर मुझे कमाई करनी पड़ेगी राजनीति से। जो यहाँ का आज़म जो है वो कमाई करता था, इसलिए 24 घंटे रहता था, लोगों की ज़मीनों को छीनता था, उनके घरों पे बुलडोज़र चलाता था, कब्जे करता था, जेल में फिर बनवाता था, तो 24 घंटे करता था। जो राजनीति राजनीतिक जिम्मेदारी मेरे ऊपर है वो मैं पूरी निभाता हूँ। उसके अलावा मैं किसके साथ खाना खाऊं, किससे मिलने जाऊं, उससे उसका कोई वास्ता नहीं।
यूपी में उत्तर प्रदेश का चुनाव कहाँ देखेंगे? कांग्रेस भी है, कांग्रेस तो आपकी है ही पार्टी, लेकिन कहाँ लगता है आपको, क्या कहते हैं?
देखिए, अभी अभी नहीं, अभी तो चार पार्टियां तो मैदान में हैं ही, तो चार पार्टियों के बीच में होगा, कोई ज़्यादा होगा, किसी का कम होगा।
अगर आपको टिकट हो जाता है तो रामपुर शहर की आप ज़्यादातर बात कर रहे हैं, तो किससे फाइट मानेंगे अपनी?
समाजवादी।
बीजेपी तो मौजूदा सरकार में भी है, तमाम सबका साथ सबका विकास, तो फ़ायदा नहीं होगा।
मगर यहाँ के आप यहाँ का गणित देखिए, बीजेपी कभी यहाँ एमएलए हो ही नहीं सकता है। गणित देखिए आप,
मुस्लिम काफ़ी समाज बीजेपी से जुड़ रहा है।
उपचुनाव तो सरकार का होता है, ज़रूरी नहीं है कि जो बीजेपी बीजेपी प्रत्याशी को जो वोट उपचुनाव में मिला वो अब भी मिलेगा। वो तो सरकार का चुनाव होता है। जिला पंचायत में अगर उपचुनाव होगा वो भी सरकार का होगा, प्रधानी का होगा वो भी सरकार का होगा।
अब आपको क्या लगता है कांग्रेस को कहाँ देखेंगे?
तो यहाँ तो फेस टू फेस फाइट है हमारी।
पार्टी छोड़कर कांग्रेस में काफ़ी पार्टी काफ़ी कार्यकर्ता जुड़े हैं कांग्रेस से। रामपुर से जिशान।